Hello friends, welcome to the Koustabh Mom's Kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लेके balushahi ki recipe, जो कि आप लोग balushahi तो बहुत खाया होगा, बट मैं आज आप लोग के साथ शेयर करूंगी गेहूं के आटे से बनी है balushahi ki recipe, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। फ्रेंड्स, जो कि हम लोग बनाएंगे गेहूं के आटे से, तो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होने वाली है, एकदम अनहेल्दी है, mithai नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग फटाफट से रेसिपी देखना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पर सबसे पहले लिया एक बड़ा सा बाउल और यहाँ पर डाल रही हूँ एक कटोरी गेहूं का आटा और ये है आधी कटोरी मैदा। तो बस मैदा का हम लोग आधी कटोरी यूज करेंगे, ज़्यादा यूज नहीं करेंगे, यानी कि जितना हम लोग आटा लेंगे उसका एक चौथाई लेंगे हम लोग मैदा। और यहाँ पर डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर, तो एक पिंच जितना मैंने डाला बेकिंग पाउडर। ज़्यादा बेकिंग पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है, बस एक पिंच डालना है, आप लोग देखा उतना ही डालना है। तो और यहाँ पर डाल दी बस एक चुटकी नमक। और हम लोग अब डालेंगे घी। तो आप लोग देख सकते हो चम्मच, तो ये थोड़ा सा बड़ा चम्मच है, नॉर्मली जिससे हम लोग खाना खाते हैं वो वाला चम्मच नहीं है, ये थोड़ा सा बड़ा है चम्मच। तो इस चम्मच से हम लोग डाल देंगे एक चम्मच घी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ढेर सारा डाल दिया इसमें घी और इसको अच्छी तरह से हम लोग भुयाम को मिक्स करेंगे हाथों से। और तो बस इसको हम लोग एक डोर की तरह गूंथ लेंगे। तो हम लोग थोड़ा सा इसको इसको सख्त गूंथेंगे आटे को। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हम लोग एक डोर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी डोर तैयार है। और मैं हाथों में थोड़ा सा घी लगा करके ऊपर से हल्के हाथों से इसको मसल मसल करके डोर को रेडी करेंगे। तो आप लोग देख सकते हो आ, हमारे आटे ना थोड़ा सा सख्त है, हम लोग एकदम पहले से गीला नहीं करेंगे, यानी कि नरम नहीं करेंगे आटे को, थोड़ा सा हम लोग सख्त रखेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी आटा लग लग चुकी है। अब इसको हम रख देंगे लगभग दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। तो तो बस मैंने दस मिनट इसको छोड़ दिया था सेट होने के लिए। तो बस हमारी आटा एकदम परफेक्ट लग चुकी है। तो बस मैं डाल रही हूँ स्लैब के ऊपर और इसको ना हल्के हाथों से आटा को थोड़ा सा हम लोग चिकना कर लेंगे। और बस थोड़ा हम लोग लेंगे इस तरह से लोई और इसको हम लोग बनाएंगे बॉल जैसा। और इसको कुछ नहीं करना है, बस इसमें छेद करना है उंगली से।
तो ये देखिए इस तरह से कर देंगे और इसको राउंड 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 उंगली घुसा करके इसको इस तरह से कर लेंगे। तो ये हमारी balushahi के शेप में आ जाएगी। तो इसी तरह से बाकियों को भी हम लोग कर लेंगे। तो चलिए मैं आप लोग बताती हूँ फिर से एक बार। तो सेम प्रोसेस से करना है, बस लेना है लोई को और इस तरह से एक पहले एक बॉल की तरह बनाना है, फिर फिर इसको दोनों हाथ से प्रेस करते हुए पेड़ा की तरह बनाना है और इसको फिंगर से इस तरह से इसमें छेद करना है। और छेद करने के बाद ना हम लोग थोड़ा सा हल्के हाथों से इसको सेट कर लेंगे। तो इस तरह से सभी mithai को हम लोग बना लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारी हमारी balushahi बन करके हो चुकी है रेडी। तो फ्रेंड्स ये फ्राई करने के लिए एकदम रेडी है। तो चलिए हम लोग चलते हैं गैस की तरफ। तो आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पर पहले से रख रखा था ऑयल गर्म होने के लिए। तो ऑयल को ना ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा ही गर्म करना है और इसको ना एकदम लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई हो सके। तो बस हम लोग डाल देंगे सारे को। तो मैं एक बार में फ्राई कर ली थी। अगर आप लोग ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो दो से तीन बार में भी फ्राई कर सकते हो। मैं टोटल एक बार में ही डाल दिया था कढ़ाई में और ये एक बार में ही फ्राई ये हो चुकी थी। तो बस इसका कलर चेंज होने तक मैंने इसको फ्राई किया था। आप लोग देख सकते हो इसका कलर एकदम जब इसका कलर ना गोल्डन ब्राउन जब आ चुकी थी तब मैंने इसको सारे को निकाल लिया था। तो तो बस इसको पलटाते पलटाते हुए इसको फ्राई कर लिया था। तो सारी हमारी mithai फ्राई हो चुकी है। तो बस इसको हम लोग निकाल लेंगे। तो आप लोग ऑयल देख सकते हो, हम लोग जितना डाले थे ना ऑयल उतना उतना ये बच बच गई है। तो बहुत ही कम ऑयल में हमारी फ्राई हो चुकी थी balushahi. और मैं यहाँ पर पहले से ही रख रखा था शीरा बनने के लिए। तो शीरा ना फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बहुत बार बनाई हूँ बताना, सेम जिस तरह से mithai का हम लोग बन, बनाते हैं ना उसी तरह से हम बनाएंगे। दो दो तार का मैंने बनाया था शीरा। तो अगर आप लोग शीरा बनाना सीखना चाहते हो तो मेरे दूसरे वीडियो में जाकर के देख सकते हो। मैं बहुत बहुत बार आप लोगों को बताई हूँ, तो आप लोगों को देखना हो तो जा कर के देख सकते हो। तो बस मैंने इसको डाल दिया था शीरा में और लगभग आधे घंटे के लिए मैंने छोड़ दिया था। तो आप लोग देख सकते हो आधे घंटे के बाद मैं एक प्लेट में निकाल लिया हूँ, निकाल ली थी। तो आप लोग देख सकते हो हमारी रेसिपी बन करके हो चुकी रेडी। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनी थी। ये आटे का है, कोई नहीं इसको देख करके बोलेगा फ्रेंड्स कि ये गेहूं के आटे के बनी हुई है। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये balushahi. तो आप लोग इसको कभी भी ट्राई कर सकते हो। गेस्ट आते हैं तो फटाफट से कुछ भी आपको मीठा बनाने का है मन है तो इस तरह से आप लोग बना करके सर्व कर सकते हो। या ऐसे भी डिनर या लंच के बाद आप लोग को मीठा खाने का मन करता है तो इस तरह का बना करके खा सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, मेरी वीडियो को शेयर करना फ्रेंड्स बिल्कुल भी मत भूलना।